नमस्कार, आप सबका अभ्युदय क्लासेस में स्वागत है। प्रतिदिन के अभ्यास सत्र में आज हम विलोम शब्द का सोलवा अभ्यास सत्र कर रहे हैं। हमेशा की भांति आपसे आग्रह रहता है कि पेन कॉपी साथ लेके बैठिएगा। हम कई शब्दों के विलोम शब्द जानते हैं, लेकिन जब उनको लिखने लगते हैं तो वर्तनी अशुद्धि कर देते हैं। वह वर्तनी अशुद्धि ना हो, इसके लिए मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि पेन कॉपी साथ लेके बैठे। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला शब्द, क्रय। सभी जानते होंगे आप क्रय का विक्रय। कलुष, निश कलुष। कहते हैं ना, तुम्हारा तेरा मन तो बड़ा कलुषित है भाई। नहीं साहब, मेरा मन बिल्कुल निष्कलुष है। कुटिल, कुटिल का क्या हो जाएगा? बड़ा ही सरल व्यक्ति है, बड़ा ही सहज व्यक्ति है, बिल्कुल कुटिलता नहीं है उसके मन में। कुरूप, कु, कु का हो जाएगा सु, सुरूप, सुंदर। कुसुम, बहुत अच्छा विलोम शब्द है कुसुम। कुसुम का मतलब होता है कोमल, मुलायम, और कुसुम का हो जाएगा वज्र। कठोर भी आप कर सकते हो। अगला कोप, यहां से निकल जा दुष्ट, नहीं तो तुझे मेरे कोप का भागी बनना पड़ेगा। और कोप का होता है कृपा। कोमल, कठोर। कर्म, अकर्म। मित्रों ये जो कृपा है ना, इसका एक और आप कर सकते हो अनुग्रह। कहीं कहीं एमसीक्यूज में अनुग्रह भी देखने को मिलता है, ये भी अच्छा शब्द है। कपटी का निष्कपट कर देना आप, ये दुकानदार बिल्कुल निष्कपट है। कर्मठ, अकर्मठ या अकर्मण्य भी होता है इसका, अकर्मण्य। नेक्स्ट, क्रिया, क्रिया की प्रतिक्रिया। और क्रश, बहुत अच्छा शब्द है, बोलते हैं बड़ा क्रश काय हो गए हो आजकल, बड़े कमजोर हो गए हो। तो क्रश का होता है एक तो पुष्ट, और आपको एक और शब्द मिलेगा बहुत अच्छा, स्थूल। अच्छा विलोम शब्द है क्रश। पुष्ट या स्थूल, बड़े स्थूल हो गए हो, मतलब कि भारी भारी से हो गए हो, मोटे हो गए हो, समझ गए? क्रश का पुष्ट और स्थूल। क्रुद्ध, क्रुद्ध मत हो मेरे वीर मित्र, शांत हो जाओ। देखो इसमें एक शब्द का और ध्यान रखना, कहीं क्रोध आता है, देखो, क्रोध का तो होता है क्षमा, ध्यान रखना क्षमा, और क्रुद्ध का होता है शांत। दोनों ही बहुत अच्छे शब्द हैं। क्रुद्ध में क्षमा मत कर देना, क्रोध में क्षमा आएगा। कानूनी, गैर कानूनी। किनारा, अरे तुम तो मुझे किनारे पे ले आए, चिंता मत करो, अभी तुम्हें बीच में ले चलता हूँ। तो किनारा का बीच होगा। चलिए आज का समाप्त अभ्यास सत्र यहीं करते हैं और चलिए आज का अभ्यास सत्र यहीं समाप्त करते हैं। कल सवेरे पुनः मिलेंगे। प्रतिदिन इसी प्रकार से अपने जीवन का दो चार पाँच मिनट निकाल लिया करो दोस्तों, पता भी नहीं चलेगा और कब तुम्हारे ये सभी स्टैटिक पोर्शन जनरल हिंदी के हो जाएंगे और वह अंत समय में एग्जाम में तुम्हें इन स्टैटिक पार्ट के लिए माथाफोड़ी करने की कतई आवश्यकता नहीं होगी। नमस्कार।